ओके गाइस, सो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं node MCU का जो WiFi होता है उसको कैसे कनेक्ट करते हैं, उसका प्रोग्राम मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाने वाला हूं। देखो प्रोग्राम तो आपको कहीं से भी मिल जाएगा, आप चाहो तो डाउनलोड करके उसको ये कर सकते हो, राइट। बट मेरा जो मेन टारगेट है, मेरा जो मेन मकसद है, मैं चाहता हूं आपको मैं प्रोग्रामिंग लिखना सिखाऊं, राइट। मैं कोडिंग करना सिखाऊं आपको, आप एक एक लाइन को लिख पाओ, खुद से समझ पाओ सारी चीज़ों को। मेरा शुरू से टारगेट यही रहा है, राइट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और अगर आप इस चीज़ को समझ जाते हो, देखो मैं जितना भी चीज़ स्टेप बाय स्टेप सिखाता हूँ ना, अगर वो सारे के सारी चीज़ अगर आप सीख जाते हो तो कुछ बड़ा प्रोजेक्ट अगर आप करना चाहते हो, खुद से आप कुछ करना चाहते हो, तो आप चीज़ों को समझ रहे होते हो तो आप आराम से कर पाओगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको बता दूं कि जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था, आ, मेरे एक playlist है node MCU का, आप उसमें जाकर के देख सकते हो, दो वीडियोस उसमें ऑलरेडी हैं, उसमें मैंने कुछ सारा कुछ सेटअप वगैरह करना सिखाया है, ठीक है। तो आप कर लेना वो। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इस चीज़ के लिए हमें ज़रूरत पड़ने वाला है एक लाइब्रेरी, और उस लाइब्रेरी को पहले हमें इंक्लूड करना पड़ेगा। अच्छा, लाइब्रेरी क्या चीज़ होता है, तो मैं आपको एकदम पूरा शॉर्ट लाइन में बोलूँ तो मैं एक सीधी सी बात बोल सकता हूँ कि लाइब्रेरी मतलब एक ऐसा जगह जहाँ पे ऑलरेडी बहुत सारे कोड लिखे हुए हैं, आपको सिर्फ क्या करना है, वो लाइब्रेरी को अपने प्रोग्राम में इंक्लूड कर लेना है, ठीक है। अपने इस प्रोग्रामिंग फाइल में इंक्लूड कर लेना है, और आप उस लाइब्रेरी के अंदर में जो भी प्रोग्राम लिखा हुआ होगा उसको आप डायरेक्टली यहाँ पे यूज कर सकते हो, है ना। तो इससे क्या होता है, हमारा टाइम बच जाता है, है ना, और उतना कॉम्प्लिकेटेड कोड समझने की आपको जरूरत भी नहीं है, आपको बहुत ही आराम से आप इसको यूज कर पाते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, वो इंक्लूड करना है वो लाइब्रेरी। तो इंक्लूड कैसे करते हैं, हैच इंक्लूड, ये वो चीज़ है जो कि क्या करता है, हम किसी भी लाइब्रेरी को हम इसके मदद से इंक्लूड कर सकते हैं, ठीक है। तो हैच इंक्लूड और उसके बाद लाइब्रेरी का नाम। तो लाइब्रेरी का जो नाम है ना वो है E S P eight two double six WiFi WiFi, right, इस तरीके से। और ध्यान में रखना है, लिखते वक्त आपको सावधानी बरतनी है कि WiFi आपको इस तरीके से ही लिखना है। देखो W कैपिटल है, I स्मॉल है, F कैपिटल है, I स्मॉल है, ठीक है। तो ये आपको लिखना है और डॉट एच लगाने हैं, ठीक है। तो ये बात आपको अच्छे से भली भांति समझ में आ रहा होगा। अच्छा, मैं कैप्स लॉक ऑन किया हूँ, मैं इसको बंद कर देता हूँ और ये डॉट एच इस तरीके से मैं एक हाथ से टाइपिंग कर रहा हूँ, तो थोड़ा स्लोली स्लोली मैं टाइप करके आपको समझाना चाहता हूँ, ठीक है। तो ये आपने क्या किया, अभी आपने E S P eight two double six WiFi library जो है उसको आपने इंक्लूड कर लिया, और ये आपको सबसे टॉप में करना पड़ता है सो that कि ये प्रोग्राम चलने से पहले, हमारा ये प्रोग्राम चलने से पहले ये इंक्लूड हो जाए, राइट, इस तरीके से। और ये हैच आगे जो लगा हुआ है ना, इसको प्री प्रोसेसर बोलते हैं, और बेसिकली ये इसका मतलब ही यही है कि इस प्रोग्राम को चलाने से पहले आप उसको चला दो पहले, ठीक है। तो ये इंक्लूड हो जाएगा, क्लियर है। अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर में इमेजिन करो इस, ये एक प्रोग्रामिंग फाइल है, उसमें बहुत सारा कोड लिखा होगा, उसके कोड को हम डायरेक्ट यहाँ पे यूज कर पाएंगे, है ना। तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। चलो ठीक है, सो ये हो गया हमारा अभी। अब इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपने वेरिएबल पढ़ा होगा, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो मैंने एक c programming के ऊपर पूरा का पूरा वीडियो डाला हुआ है, आप जाकर के डिस्क्रिप्शन में चेक करना, वो वीडियो आपको मिल जाएगा, आप उसको थोड़ा एक बार देख लेना, ठीक है। अब देखो क्या है, आपको यहाँ पे कांस्टेंट क्रिएट करना है, ठीक है। आपको यहाँ पे क्या करना है, एक कांस्टेंट क्रिएट करना है, कॉन्स्ट, ठीक है। और आपको यहाँ पे क्या लिखना है, कैर, इस तरीके से C H A R, char type का कांस्टेंट बनाना है और आगे स्टार लगा दोगे तो ये पॉइंटर बन जाएगा, ओके। अब यहाँ पे लिखना है एस एस आई डी, है ना, इस तरीके से इक्वल टू करके यहाँ पे आप जिस WiFi को कनेक्ट करना चाहते हो उसका नाम यहाँ पे लिख देना है। बात समझ में आ रहा है? तो ये आपको यहाँ पे आप जैसे कि मेरा WiFi का अगर मैं आपको दिखाऊं, आ, मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे देखो ये श्री बी एस टैग ऐसे कुछ लिखा हुआ है, मैं यहाँ पे इसको लिख दूंगा श्री बी एस टैग। मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे इस लाइन में अच्छे से समझाना चाहता हूँ। देखो एक कांस्टेंट आप क्रिएट कर रहे हो, कांस्टेंट मतलब जिसका वैल्यू आप नहीं चाहोगे कि वो चेंज हो बीच में, ठीक है। अगर आपको जिसका वेरिएबल जिसका वैल्यू अगर आप चेंज करना चाहते हो उसको वेरिएबल बनाते हो, ये कॉन्स्ट फिर आप नहीं लिखते हो, क्लियर है। अब देखो ये कैर तो आपने देखा ये कैर स्टार क्या चीज़ है। देखो अगर आप कैर टाइप का अगर वेरिएबल बनाते हो ना तो आपको याद होगा या आपको पता होना चाहिए कि आप सिर्फ एक सिंगल लेटर ही रख सकते हो, ठीक है। कैर टाइप का वेरिएबल में आप सिंगल लेटर रख सकते हो। अभी आपने ये पूरा का पूरा चीज़ रखा हुआ है और इसका मतलब ये भी नहीं है एक्चुअली, ये पॉइंटर का कॉन्सेप्ट है। तो अगर आप थोड़ा सा पॉइंटर के बारे में रिसर्च करोगे तो आपको पता चल जाएगा। हालांकि अभी के लिए आप इतना समझो कि एक कांस्टेंट आपने क्रिएट किया है जो कि कैर टाइप का है, ऐसा समझो आप एस एस I D नाम का कोई चीज़ है जिसमें आपने ये श्री बी एस टेक रखा हुआ है, तो डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर में आपने ऐसा लिखा है, ओके। चलो ये हो गया। उसके बाद आपको क्या करना है, फिर से एक इसी तरह का चीज़ आपको क्रिएट करने हैं, कॉन्स्ट कैर स्टार और यहाँ पे आपको लिखना है पासवर्ड, है ना। तो पासवर्ड आपको रखना है यहाँ पे जो भी आपका पासवर्ड WiFi का होगा, है ना, मतलब इस श्री बी एस टेक का जो पासवर्ड होगा। तो पासवर्ड मैंने यहाँ पे डाल दिया इस तरीके से one two three four five six seven eight nine zero हो गया ये। चलो ये भी बढ़िया है। अब ये दो चीज़ आपको कर लेना है सबसे पहले। तो आपने पहले लाइब्रेरी इंक्लूड किया, उसके बाद आपने एस एस I D और पासवर्ड को यहाँ पे रख लिया है, है ना। अब यहाँ पे क्या करना है, उसके जस्ट बाद वाइड सेटअप के अंदर में आपको आना है। आपको पता होगा कि वाइड सेटअप के अंदर में आप कौन सा कोड लिखते हो। वाइड सेटअप के अंदर में आप वो कोड लिखते हो जिसको चलाना चाहते हो एक बार, है ना। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं क्या करूँगा, सीरियल डॉट बिगिन। ये क्यों? क्योंकि हम चाहते हैं कि हमारा जो सीरियल मॉनिटर है उसमें कुछ प्रिंट करके देखें। तो जब हम कनेक्ट कर लेंगे, मतलब हमारा WiFi जब कनेक्ट हो जाएगा या जब हो रहा होगा, तो हम कुछ कुछ चीज़ों को यहाँ पे प्रिंट करके देख रहे होंगे, तब तो पता चलेगा कि हाँ कनेक्ट हो चुका है, राइट, ऐसा कुछ। तो प्रिंट वगैरह जब भी हम करवाने के लिए चाहते हैं तो हम यहाँ पे सीरियल मॉनिटर को यूज़ करना चाहेंगे, और सीरियल मॉनिटर को यूज़ करना है तो आपको serial dot begin serial communication start करना पड़ेगा। अब यहाँ पे आपको बॉर्डर सेट कर देना है। अभी से पहले आप नाइन सिक्स डबल जीरो कर रहे थे, लेकिन अब आपको यहाँ पे जो बॉर्डर सेट करना है वो है वन वन five two double zero, okay. So ये बात आपको ध्यान में रखना है कि यहाँ पे बॉड रेट हमने चेंज किया है, ओके। अब इसके बाद क्या है, इसके बाद आपको थोड़ा सा यहाँ पे डिले करना है, थोड़ा सा, ज़्यादा देर नहीं, ठीक है, हल्का सा आप रुक जाओ। और उसके बाद उसके बाद आप यहाँ पे इसके जस्ट नीचे, ध्यान से सुनना मैं जो बोल रहा हूँ, ठीक है, आप यहाँ पे क्या करोगे, एक चीज प्रिंट कर लो, serial dot print, serial dot print, serial dot print connecting, ठीक है, आप यहाँ पे प्रिंट करो कनेक्टिंग टू, इस तरीके से मैं आप लिख दूँ कनेक्टिंग टू। पूरा प्रोग्राम लिखने के बाद मैं फिर से एक बार समझाऊंगा, ठीक है, तो आप स्टेप बाय स्टेप देखते जाओ। कनेक्टिंग टू, ठीक है, कनेक्ट हो रहा है ऐसा हम लिखेंगे सबसे पहले, और उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद यहाँ पे ये सेमी कोलन आपको लगाना है क्योंकि स्टेटमेंट एंड हो चुका है, ओके। अब यहाँ पे उसके बाद आपको करना है ये सीरियल डॉट और सीरियल का एस कैपिटल रखना है, ये बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। Serial dot print, serial dot print, इसके साथ में, ठीक है, इसके साथ में आप प्रिंट कर दोगे एस एस I D को, तो आप यहाँ पे S S I D direct लिखना, क्योंकि डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर में आप जो भी लिखोगे वो एज इट इज़ प्रिंट हो जाता है, पता है ना, तो डबल इन्वर्टेड कॉमा में लिखना, अदरवाइज एस एस I D दिख जाएगा। हम यहाँ पे एस एस I D का जो वैल्यू होगा वो दिखाना चाहेंगे, मतलब श्री बी एस टैग, तो ये कैसा आएगा, connecting to Shri B S tag, ऐसा आ रहा होगा, ठीक है। तो ये बात आपको समझ में आना चाहिए कि ये किस तरीके से काम कर रहा है, ओके। चलो ये बढ़िया है, कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं होना चाहिए। अब एक काम कर लेते हैं, लाइन को ब्रेक कर लेते हैं, और इसके पहले भी हम लाइन को ब्रेक कर लेंगे, तो एक बार यहाँ पे मैं ऊपर में और लाइन ब्रेक कर लेता हूँ, तो serial dot print L N, बस आप इतना लिख दो। तो ये प्रिंट एल एन का मतलब ये होता है, देखो प्रिंट और प्रिंट एल एन में फर्क क्या है, प्रिंट का मतलब होता है नॉर्मली प्रिंट कर दो, प्रिंट एल एन मतलब न्यू लाइन में, ठीक है। तो मैं एक बार और इसको यहीं पे नीचे चला लेता हूँ, serial dot print L N, इस तरीके से हो गया। चलो तो यहाँ तक अभी हमारा क्या क्या हुआ है, हमने लाइब्रेरी इंक्लूड किया, उसके बाद हमने S S I D password बनाया जिसमें हमने एस एस I D और पासवर्ड रखा है, ठीक है। उसके बाद सीरियल डॉट बिगिन हमने कम्युनिकेशन स्टार्ट किया, डिले किया टेन मिली सेकेंड का कि थोड़ा सा रुक जाओ। उसके बाद हमने क्या किया, सीरियल प्रिंट एल एन हम सीरियल मॉनिटर पे हमने एक खाली मतलब लाइन हमने प्रिंट कर दिया। उसके बाद आपको यहाँ पे देखने कि हमने लिखा हुआ है कनेक्टिंग टू, तो कनेक्टिंग टू लिखा हुआ आएगा, फिर एस एस I D, तो connecting to S S I D मतलब सीरियल बी एस टैग, तो connecting to serial B S tag ऐसा करके आएगा, फिर लाइन चेंज हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे कनेक्ट करना है, ठीक है। तो कनेक्ट करना है, कनेक्ट करने के लिए क्या कोड लिखना है, देखो ध्यान से, एक लाइन का कोड लिखेंगे और उस वो कनेक्ट करने का काम कर रहा होगा। WiFi, ठीक है, WiFi ये आपको लिखना है, इस क्लास के अंदर में कोई चीज़ है जिसका नाम है WiFi, ओके। तो ये तब आप लिख पाओगे जब आप इसको इंक्लूड कर रहे हो, ठीक है। तो WiFi dot WiFi डॉट आपको लिखना है। ये डॉट क्या होता है ना कि बेसिकली अगर आप क्लास ऑब्जेक्ट के बारे में अगर समझना चाहते हो, ठीक है, तो मेरे को एक कमेंट करके बताना कि भैया आप सी प्लस प्लस का भी ऐसा कुछ बना दो वीडियो, ठीक है। तो मैंने सी लैंग्वेज पढ़ाया हुआ है, सी लैंग्वेज में क्लास ऑब्जेक्ट्स होते नहीं है, सी प्लस प्लस में क्लास एंड ऑब्जेक्ट का कॉन्सेप्ट है, ठीक है। तो आप अभी के लिए बस इतना समझो कि यहाँ पे WiFi dot WiFi dot begin लिखना है। क्या लिखना है? Begin, okay, WiFi dot begin, जैसे सीरियल डॉट बिगिन लिखते हो ना, तो WiFi डॉट बिगिन, तो WiFi स्टार्ट होगा और कनेक्ट करने का ट्राई कर रहा होगा। तो दो चीज़ें आपको यहाँ पे पास करने हैं, एक तो आपका एस एस I D और दूसरा जो चीज़ है पासवर्ड, मतलब ये वैल्यू, ये वैल्यू मतलब जो भी आपने नाम रखा होगा वो, और दूसरा फिर ये चीज़, ये दोनों पास कर देने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने पास कर दिया पासवर्ड ऐसे, राइट। तो यहाँ पे देखो चीज़ें कितने आसान है। तो ये आईडी और पासवर्ड लेकर के इसको कनेक्ट करने का कोशिश करेगा हमारा जो node MCU है वो, ठीक है। तो अगर कनेक्ट हो जाता है तो हमें कैसे पता चलेगा, राइट, कनेक्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, कैसे पता चलेगा? देखो जब ये कनेक्ट हो जाता है ना, जब ये कनेक्ट हो जाता है तो हमें एक वैल्यू, एक रिस्पॉन्स रिटर्न करता है, आप ऐसे कर सकते हो, और वो स्टेटस रिटर्न करता है जिसका नाम है डब्ल्यू एल कनेक्टेड, इस तरीके से, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे चेक करेंगे, ठीक है, वाइल। अब आपको पता होगा कि वाइल एक लूप है, ठीक है, और वाइल लूप में क्या होता है मैं थोड़ा सा बता देता हूँ कि वाइल लूप के पैरेंथेसिस में यहाँ पे हम एक कंडीशन लिखते हैं। ये कंडीशन जब तक ट्रू रहता है तब तक ये बॉडी का कोड चलते रहता है, मतलब नीचे कंट्रोल नहीं जाएगा। जब ये कंडीशन यहाँ पे फॉल्स हो जाएगा, जब ये कंडीशन यहाँ पे फॉल्स हो जाएगा तब कंट्रोल इस बॉडी को छोड़ के इसके नीचे वाले कोड को चलाएगा, अदरवाइज यहीं पे घूमता रहेगा। बात समझ आ रहा है? तो हम यही चाह रहे हैं, क्या चाह रहे हैं पता है? हम चाह रहे हैं यहाँ पे, देखो ध्यान से सुनना मेरी बात, मैं जो बोल रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे ना पहले मैं कंडीशन नहीं लगा रहा हूँ, पहले मैं एक कोड लिख रहा हूँ, ठीक है। आप थोड़ा देखना, मैं अब लगा रहा हूँ डिले, डिले 500 मिली सेकेंड का, 500 मिली सेकेंड का, इस तरीके से, और इसके जस्ट नीचे मैंने लिखा है serial dot, serial dot print L N, ठीक है। मैं न्यू लाइन पे प्रिंट कर रहा हूँ और क्या प्रिंट कर रहा हूँ मैं बता रहा हूँ, ठीक है। मैं प्रिंट कर रहा हूँ यहाँ पे, मैं यहाँ पे प्रिंट कर रहा हूँ ट्राइंग टू कनेक्ट, ठीक है, trying to connect, trying to connect. अब देखो मैं चाहता हूँ कि ये चलता रहे तब तक जब तक कनेक्ट ना हो जाए। बस हमारा trying to connect, trying to connect, इस तरीके से आते रहेगा, आते रहेगा, ठीक है। Trying to connect, trying to connect, trying to connect, ये आता ही रहेगा। बस हमारे कब तक, जब तक ये कनेक्ट ना हो जाए, है ना। तो कैसे पता चलेगा कनेक्ट हुआ कि नहीं, है ना, कैसे पता चलेगा? तो यहाँ पे आपको लिखना है, ध्यान से सुनना, यहाँ पे लिखना है आपको WiFi, WiFi डॉट, जैसे डॉट बिगिन जो कनेक्ट करने का काम कर रहा था, यहाँ पे एक स्टेटस जैसा चीज़ होता है, ठीक है। तो ये स्टेटस रिटर्न कर देगा कनेक्ट होने के बाद। तो हम चाह रहे हैं कि WiFi डॉट स्टेटस जब तक डब्ल्यू एल कनेक्टेड के इक्वल ना हो, तो मैं ऐसे लिखूंगा नॉट इक्वल टू, ये क्या है, नॉट इक्वल टू। ये सारी चीज़ मैंने ऑपरेटर्स वगैरह बता रखा है सी लैंग्वेज के एक ट्यूटोरियल में, तो आप इस वीडियो के बाद आप उसको जाकर के देख सकते हो। हालांकि आपको यहाँ पे भी समझ में आ जाएगा, आप इस वीडियो में फोकस करो। तो WiFi डॉट स्टेटस जब तक बराबर नहीं हो जाए, नॉट इक्वल टू मतलब बराबर नहीं हो जाए किसके, डब्ल्यू एल, डब्ल्यू एल इस तरीके से है, देखो ध्यान से डब्ल्यू एल कैसे लिखा गया, और मैं कैप्स लॉक ऑन कर लेता हूँ, कैपिटल लिखना आपको, ठीक है, डब्ल्यू एल और ये अंडरस्कोर देन कनेक्टेड, देख रहे हो आप, इस तरीके से आपको ये लिखना है। तो यहाँ पे आप कोड को समझो क्या कहना चाह रहा है। देखो ये तब मिलेगा जब हमारा WiFi कनेक्ट हो जाएगा। तो ये कह रहा है कि जब तक, ध्यान से सुनना, WiFi का स्टेटस जब तक बराबर नहीं हो जाए डब्ल्यू एल कनेक्टेड के, तब तक इसको चलाते रहो। बात समझ में आ रहे हैं, काफी आसान है, राइट। तो जब तक बराबर नहीं होगा तब तक ये कंडीशन ट्रू हो रहा होगा, और जब तक कंडीशन ट्रू हो रहा होगा ये चलता ही रहेगा, और जैसे ही कनेक्ट हो जाएगा तो ये बराबर हो जाएगा डब्ल्यू एल कनेक्टेड के, तो बराबर नहीं होना चाहिए। अब यहाँ बराबर हो गया तो फिर कंडीशन फॉल्स हो गया और कंट्रोल सीधा इसके बाहर आ जाएगा, और इसके नीचे, इसके नीचे हम यहाँ पे एक कोड चला देंगे, पता है क्या, हम चला देंगे यहाँ पे सीरियल डॉट, ओहो इसको मैं बंद करता हूँ, serial dot print L N, serial dot print L N, और यहाँ पे मैं लिख दूंगा, यहाँ पे मैं लिख दूंगा WiFi इज कनेक्टेड, ठीक है, WiFi इज कनेक्टेड या WiFi हैज बीन कनेक्टेड या जो भी, ठीक है, या मैं लिख देता हूँ सिर्फ कनेक्टेड, कनेक्टेड, राइट, मैंने ऐसे लिख दिया कनेक्टेड। देखो ये चलेगा। और ये सारा का सारा कोड मैंने कहाँ लिखा हुआ है, चलो देखो वाइट सेटअप के अंदर में। लेकिन हाँ ये चीज़ बार बार चल रहा होगा क्योंकि हमने यहाँ पे हमने लूप बनाया हुआ है, राइट, जब तक कनेक्ट नहीं होगा तब तक ये चलता रहेगा। चलो मैं जरा इसको कोड को टेस्ट करके दिखाता हूँ। अभी सारा कुछ सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आ, होगा तो पता चल ही जाएगा, ठीक है। तो मैं इसको सेव करता हूँ सबसे पहले, कंट्रोल एस प्रेस किया, यहाँ पे देखो डन सेविंग लिख दिया, चूँकि मैंने पहले से फाइल क्रिएट किया होगा, आपके केस में मैं भी अभी ये पूछेगा कि कहाँ पे सेव करना है तो आप बता देना, ठीक है। उसके बाद मैं इसको कंपाइल करता हूँ। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे कंपाइल करना पड़ता होगा, आपको पता होना चाहिए। और कंपाइल करने से पहले भी आपको एक काम दिमाग में यहाँ पे माइंड में रखना है एक चीज़, कि आप यहाँ पे बोर्ड जरूर सेलेक्ट कर लियोगे, ठीक है, अदरवाइज़ ये एरर देगा कि ये जो चीज़ है ना E S P eight two six six WiFi dot H, ये नॉट फाउंड ऐसे कर, कुछ करके एरर देगा, ठीक है। तो आप पहले बोर्ड चूज़ कर लेना कि किस बोर्ड के लिए आप इसको कंपाइल कर रहे हो। कंपाइल करने का मतलब भी मैंने बताया हुआ है एक वीडियो में, ठीक है, आप जा करके देखना। बहुत सारे लोग सोचते हैं कि कंपाइल करने का मतलब होता है एरर चेक करना, नहीं, कंपाइल करने का मतलब कि ये जो हमने कोड लिखा है ना, ये कोड एडिनो बोर्ड को या फिर node MCU को समझ में नहीं आता है, एक दूसरा कोड समझ में आता है। तो वो कोड हमें मतलब आ, सीखना बहुत डिफिकल्ट है, हम नहीं सीख सकते हैं। तो इसलिए हम एक काम करते हैं, इस लैंग्वेज में लिखते हैं, हमारी इस लैंग्वेज को कन्वर्ट करता है एक दूसरे लैंग्वेज में। वो काम वो काम कौन करता है? वो काम करता है कंपाइलर, ठीक है, ये बात ध्यान में रखना है। ओके, तो यहाँ पे डन कंपाइलिंग, कंपाइल हो गया। अब मैं इसको अपलोड कर देता हूँ। तो अपलोड करने से पहले पोर्ट वगैरह चूज़ कर लेना है, है ना। मैंने अपना हार्डवेयर node MCU का जो है वो कनेक्ट किया हुआ है, तो अब मैं इसको अपलोड कर देता हूँ। ओके, सो आप देख सकते हो ये अपलोड हो रहा है, seven percent, fifteen percent, twenty three percent, इस तरीके से थर्टी परसेंट। ओके ओके, चलो ठीक है। और मैं साथ में यहाँ पे अभी ओपन कर लूँगा सीरियल मॉनिटर, ठीक है। ओके, चलो डन अपलोडिंग। आप देख सकते हो यहाँ पे लिख रहा है ना डन अपलोडिंग। अब मैं ओपन करता हूँ अपना सीरियल मॉनिटर और यहाँ पे ये देखो बॉड रेट, ये चूज़ कर लेना है आपको, है ना, ये आपको चूज़ कर लेना है, नहीं तो फिर वो नहीं दिख रहा होगा। ओके, सो यहाँ पे देखो trying to connect, trying to connect, trying to connect किया और फाइनली ये कनेक्ट जैसे ही हुआ, ये जैसे ही कनेक्ट हुआ होगा ना, तो यहाँ पे रिटर्न हो गया होगा, यहाँ पे रिटर्न हो गया होगा डब्ल्यू एल कनेक्टेड। तो जैसे ही इसके इक्वल हो गया होगा तो ये कंडीशन फॉल्स हो गया होगा। जैसे कंडीशन फॉल्स हुआ ना तो फिर ये लूप ब्रेक हो गया और ये नीचे वाला कोड चल गया। बात समझ में आ रहा है? तो इतना आसान था ये कोड और मैं ऐसा उम्मीद करता हूँ कि आपको पूरा अच्छे से समझ में आया होगा। अब अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, सारा कुछ समझ में आया, तो फिर आपको तुरंत से वीडियो को लाइक करना है और नीचे कमेंट करके बताना है कि वीडियो आपको कैसा लगा, समझ में आया या नहीं आया, राइट। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, अगला वीडियो इससे भी शानदार होने वाला है। ओके, अभी के लिए बाय बाय। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपने चैनल को सब्सक्राइब करना है, ठीक है। चलो ठीक है।